Dear students, now we are going to make box plot through SPSS software. तो आइए देखते हैं कि हम कैसे SPSS software में Box Plot बनाते हैं। Students, now we are going to make box plot. तो हम यहाँ पे Box Plot के लिए ग्राफ्स में जाएंगे, लेगेसी डायलॉग्स में आएंगे और Box Plot को क्लिक करेंगे। तो हम सिंपल Box Plot बनाएंगे। बाय डिफ़ॉल्ट आपके पास ये ऑप्शन सेलेक्ट होगी, तो हमने ये समरीज ऑफ सेपरेट वेरिएबल्स को सिलेक्ट करना है और हम सिंपल Box Plot बना रहे हैं। तो हम एज के लिए Box Plot बनाने जा रहे हैं अपना। इसको ओके करते हैं तो आपके पास ये Box Plot बन के आ गया। तो यहाँ पर ये जो आपकी जो लोअर एंड है ये ये आपकी मिनिमम वैल्यू को बता रही है, और जो ये एंड है जो आपका, ये आपका हायर वैल्यू को बता रहा है, और ये मीडियन है और ये इंटरक्वार्टाइल रेंज है। और ये जो है आपके पास nine one five five four nine forty three one thousand twenty six seven fifty, ये जो ये केस नंबर है जो कि डिविएंट है, और इसमें जो सबसे ज़्यादा एक्सट्रीम केस नंबर डिविएंट है वो 58 नंबर केस डिविएंट है जो कि आउटलायर कंसिडर हो रहा है। तो ये Box Plot बनाने का फ़ायदा है कि इससे आपको पता चल जाता है कि आपके डिविएंट केसेस कौन से हैं और उसमें से outlier most extreme deviant case कौन सा है। तो इससे आप ये डिटेक्ट कर सकते हैं। तो हम इसको एडिट करते हैं, इसमें हम लेबल्स भी दे सकते हैं और इसमें हम जो है इसको हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सिर्फ आपके लिए ये 58 केस अपने डेटा सेट में से आपको डिलीट करके दिखाता हूँ और फिर दोबारा बनाता हूँ Box Plot और देखते हैं हमारे पास क्या डिफरेंस आता है इसकी वजह से। हम SPSS की शीट में वापस जाते हैं और यहाँ पे केस नंबर 58 जो है अभी this one, इसको हम अभी for the time being delete कर देते हैं और हम दोबारा ग्राफ्स में जाते हैं, लेगेसी डायलॉग में जाते हैं, Box Plot में जाते हैं, सिंपल डिफाइन, और फिर वही Box Plot बनाते हैं। तो अब ये देखें आपके पास ये जो पहले था और अब जो है इसमें आपकी जो है मैक्सिमम वैल्यू बढ़ गई है और अब आपके पास ये डिविएंट केसेस कंसिडर हो रहे हैं जो कि 25 से 28 तक हैं। तो ये आप इनको भी अपने डाटा सेट से डिलीट कर सकते हैं। तो ये आपका एग्जैक्ट Box Plot बताएगा कि आपके डेटे की मिनिमम और मैक्सिमम और मीडियन क्या है। तो वैसे तो हम नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन जब भी हम डाटा एनालिसिस स्टार्ट करते हैं तो आउटलायर्स डिटेक्ट करना डाटा एडिटिंग का हिस्सा है और इससे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बेहतर हो जाती है। और ये आपको हर वेरिएबल के लिए, कॉन्टीन्यूस वेरिएबल के लिए करना चाहिए, क्योंकि Box Plot जो है ये कॉन्टीन्यूस वेरिएबल के लिए ही बनता है। तो Box Plot बनाकर आप आउटलायर्स डिटेक्ट करके अपने जो है ऐसे डिविएंट केसेस को अगर आप डिलीट कर देंगे तो इससे आपका जो फर्दर डाटा एनालिसिस होगा वो बेहतर होगा। आ, ये इसके लिए आउटलायर्स डिटेक्ट करने के लिए और भी प्रोसीजर्स हैं, पर जो मोस्ट सिंपल प्रोसीजर है वो Box Plot का यूज़ है। तो ये मैंने आपको बता दिया है कि हम Box Plot का इस्तेमाल सिर्फ मीडियन और मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यूज़ देखने के लिए नहीं करते, बल्कि आउटलायर्स को डिटेक्ट करने के लिए भी करते हैं।